हाई गाईज इस टुटरियल में हम लोग देखने वाले हैं कि अपने टेबल को अलाइंग कैसे कर सकते हैं यानि ये टेबल लोग ओने बार्डर है ये लेफ्ट में अगर में चाहता हूं कि ये सेंटर में ऊप्स Consideros language अपशली हो C»,Cоды मैं विडियो कर दोjac चुके है, align का value आप देते है, left, right और center, okay, so इसमें क्या करेंगे हम लोग, इसमें हमारे पास सिर्फ available है, left, right and center, ठीक है, तो center हम लोग करते है, center, okay, इसको save करते हैं, और इसको refresh करते है, okay, यहाँ आगया आपका table, यहाँ की center में, एक जिरी का ध्यान रखीगा, कि यहाँ बिना double quotes दिये हुए भी यह काम करता है, लेकिर आपको हमेशा, इसमें double quotes, value में double quotes आपको देना है, ठीक है, यहाँ भी और, यहाँ भी actually, ठीक है, value में जब भी आप attribute name लिखते हैं, attribute का value लिखते हैं, तो इसको double quotes के अंदर लिखिए, save करते हैं इसको, और इसको refresh करते हैं, फिर से, okay, आपको वही output मिलता है, यह center हो गया, आप चाहें तो इसको right भी कर सकते हैं, यहाँ बस आपको right लिखना पड़ेगा, और इसको save करना पड़ेगा, और इसको refresh करते हैं, तो आपको यह right में मिलता है, ठीक है, इस तरी के सब अपने table को align कर सकते हैं, thanks for watching,